छात्रों, पहले अध्याय में तुमने सीखा कि वनस्पतियां विविध वातावरणों में बढ़ती हैं। वातावरण के साथ मिलने जुलने के लिए वो रूपांतरण दिखाती है। अब तुम्हें बहुत सी वनस्पतियों के नाम पता है। हमारे आसपास की जानी मानी वनस्पतियां जैसे कि सदाफुली, गुड़हल, गुलाब, नारियल, क्या आप मुझे उनकी विशेषताओं के बारे में बता सकते हैं? साथ ही वनस्पति के अंगों के बारे में भी बताओ। हमारे आसपास की सभी वनस्पतियां मिट्टी में स्थित है, वे अपना स्थान बदलती नहीं हैं। लगभग सभी वनस्पतियों के पत्ते हरे होते हैं। आवश्यकता अनुसार वो अपने लिए और दूसरे के लिए अन्न का निर्माण करती है। हमारे आसपास की आम वनस्पतियों की जड़ें जमीन के भीतर होती है और साथ में तना, पत्ती, सुंदर फूल और फल नामक विविध अंग होते हैं। हम वनस्पतियों को कैसे पहचानते हैं? वनस्पतियां मिट्टी में स्थित होती है, वनस्पतियां अन्न बनाती है, वनस्पतियों को जड़ें, तने, पत्ते, फूल और फल होते हैं। आज हम वनस्पतियों के अंगों के बारे में पढ़ेंगे। थोड़े मटर या फिर सोयाबीन या फिर चने के बीज रात भर पानी में भिगाओ। इसके बाद उन्हें नम टिश्यू पेपर पर बढ़ने दो। एक दिन के बाद तुम्हें दिखेगा कि बीज से छोटे-छोटे तंतु बाहर आ रहे हैं। ये हैं मूलांकुर। तो मूलांकुर को और बढ़ने दो। अब आप देखेंगे कि ये जमीन की दिशा में बढ़ रहा है। मूलांकुर से वनस्पतियां तैयार होती हैं। जब तुम ये बीज मिट्टी में बोते हो, मूलांकुर जमीन की दिशा में बढ़ता है और जड़ों को जन्म देता है। याद रखो कि जड़ें हमेशा मिट्टी की दिशा में बढ़ती हैं जहां पानी होता है। दूसरी ओर पर अंकुरित बीज एक अक्ष निर्माण करता है। मूलांकुर के साथ हरे पत्ते होते हैं, इसे प्रांकुर कहते हैं। प्रांकुर ऊपर की ओर अर्थात जमीन की विपरीत दिशा में सूर्य प्रकाश की ओर बढ़ता है। ये प्रांकुर तने को जन्म देता है। जब बीज अंकुरित होता है तब क्या होता है? अंकुरित होने वाला बीज मूलांकुर और प्रांकुर को जन्म देता है। मूलांकुर जमीन और पानी की दिशा में बढ़ता है। मूलांकुर से जड़ें निर्माण होती हैं। प्रांकुर जमीन की विपरीत दिशा में और सूर्य प्रकाश की ओर बढ़ता है। प्रांकुर वनस्पति के तने को जन्म देता है।
जड़ें जमीन में गहराई तक बढ़ती है और सभी दिशाओं में फैलती है। जड़ों की भूमिका क्या है? जड़ें जमीन को जकड़ कर रखती हैं, वनस्पति को आधार देती हैं। जड़ें जमीन से पानी और खनिज अवशोषित करती हैं। निगरानी के साथ प्याज की छोटी वनस्पति और सदाबहार या फिर टमाटर या फिर बैंगन या फिर मटर की वनस्पति को उखाड़ो। वनस्पति को उखड़ते समय उसकी जड़ें न टूटे, इस बात की सावधानता बरती है। अभी हम जड़ों का निरीक्षण करेंगे ताकि हम उनके प्रकार जान सके। सदाबहार के नमूने में केंद्र में एक मुख्य जड़ होती है, उसे प्राथमिक या मूसला जड़ें कहते हैं। ये मूलांकुर से विकसित होती है। गौण जड़ें क्षैतिज दिशा में बड़े क्षेत्र में बढ़ती हैं। अभी हम घास या फिर प्याज की जड़ों के बारे में जानेंगे। ऐसी वनस्पतियों में मूलांकार की आयु बहुत कम होती है। बहुत ही जल्द मूलांकुर की जगह छोटी-छोटी जड़ों का गुच्छा बन जाता है। इसे तंतुमय जड़ें कहते हैं। कभी-कभी बगीचे में काम करते समय क्या तुमने अनचाही वनस्पतियां या अपतृण उखाड़े हैं? पुराने अपतृण उखाड़ना मुश्किल होता है क्या? हाँ, क्योंकि उनकी जड़ें जमीन में गहराइयों तक बढ़ी है। किंतु घास जैसी वनस्पतियों को उखाड़ना बहुत आसान होता है क्योंकि उनकी जड़ें बहुत ही ऊपरी होती है। क्या तुम आम का पेड़ और गन्ने की वनस्पति, इन दोनों की जड़ों की यंत्रणा का अनुमान लगा सकते हो? आमतौर पर ऊंचे वृक्षों में मूसला जड़ें और बौनी वनस्पतियों में तंतुमय जड़ें होती हैं। शीघ्र पुनर्निरीक्षण, जड़ संस्थान के प्रकार, मूसला जड़ व्यवस्था। मूलांकार से मूसला जड़ बनती है। प्राथमिक और गौण जड़ें उपस्थित होती हैं। मूसला जड़ें जमीन की गहराइयों तक बढ़ती हैं। ये द्विबीजपत्री वनस्पतियों में होती है। उदाहरण टमाटर, मटर, आम इत्यादि। आगंतुक जड़ व्यवस्था, मूलांकार का जीवन कम होता है। प्राथमिक और गौण जड़ें अनुपस्थित होती हैं। जड़ों का गुच्छा होता है। आगंतुक जड़ें सतही होती हैं। ये एक बीजपत्री वनस्पतियों में होती है। उदाहरण घास, मकई, गन्ना इत्यादि। जड़ों के दो प्रकार आसानी से पढ़े जा सकते हैं। मटर अथवा सेम के बीजों को कुछ दिनों के लिए मिट्टी में बढ़ने दो। उसके बाद वनस्पति को मूसला जड़ों का अध्ययन करने के लिए बड़ी सावधानता से उखाड़ो। प्याज की जड़ों को घर में उगाना बहुत आसान है। कांच की बर्नी में पानी लेकर उसके मुंह पर एक प्याज इस तरह रखो कि उसकी जड़ें पानी की ओर हो। प्याज के ऊपरी सूखे पत्तों को निकालो। डिस्क जैसे तने के भाग की निगरानी करो जो कि पानी के संपर्क में है। ताजा तंतुमय जड़ें केवल तीन चार दिनों में बढ़ती हैं।
अब तक तुमने जड़ों की रचना और कार्य के बारे में सीखा, किंतु सामान्य कार्यों के अलावा जड़ों के कई विशेष कार्य भी होते हैं। हम कुछ उदाहरण देखेंगे। क्या तुम्हें यकीन हो रहा है कि ये सब जड़ें हैं? हाँ, ये सब जड़ें हैं जो दिखने में काफी अलग हैं। गाजर, मूली, बीट, शकरकंद जैसी वनस्पतियों में जड़ें उनके भीतर अन्न रखती हैं। इसी कारण जड़ें फूलती हैं और अलग आकार लेती हैं, इसलिए उन्हें संचयन जड़ें कहते हैं। बरगद का पेड़ बहुत विशाल होता है और उसमें आम मूसली जड़ व्यवस्था होती है, किंतु इस चित्र में तुम देख सकते हो कि इस पेड़ ने बहुत बड़ी शाखाएं निर्माण की है। तो इन शाखाओं को आधार देने के लिए अतिरिक्त जड़ें पेड़ द्वारा निर्माण की जाती है। इन्हें जटाएं कहते हैं। मकई, गन्ना और ज्वार की वनस्पतियां देखो, ये एक बीजपत्री वनस्पतियां हैं और उन्हें तंतुमय जड़ें होती हैं, किंतु तंतुमय जड़ें तने को आधार देने के लिए काफी नहीं होती, इसलिए उनके तने पैर बासा जड़ों की निर्मित करते हैं। छात्रों, जब भी तुम कोकण में या समुद्र के किनारे के इलाके में आते हो तब सदाबहार पेड़ों का निरीक्षण करो। ये वनस्पतियां समुद्र किनारे के पास समुद्र के खारे पानी में बढ़ती हैं। वो श्वसन जड़ें या न्यूमेटोफोर्स का निर्माण ऑक्सीजन लेने के लिए करती हैं। स्मरण रहे कि श्वसन जड़ें हमेशा जमीन की विपरीत दिशा में बढ़ती हैं। सारांश, आज तुमने वनस्पतियों की जड़ों की रचना और उनके प्रकारों के बारे में जाना। जड़ों के सामान्य कार्यों के अलावा कुछ जड़ें विशेष कार्यों के लिए निर्माण की जाती हैं। इसे परिवर्तित जड़ें कहते हैं। चुनौती, टमाटर, मिर्ची, गन्ना, सेम की जड़ों का निरीक्षण करो, उनकी जड़ व्यवस्था को पहचानो और उसके आधार पर उनका एक बीजपत्री और द्विबीजपत्री में वर्गीकरण करो।